Tarak Mehta fame Jennifer Mistry का फूटा गुस्सा। यौन उत्पीड़न मामले पर Actress ने शेयर किया वीडियो। कहा, मेरी चुप्पी को मेरी कमजोरी मत समझना। हेलो एंड वेलकम, मैं हूं दामिनी और आप देख रहे हैं First India Telly. Comedy show tarakmehtakaultachashma में रोशन सोढ़ी का किरदार निभाने वाली Actress Jennifer Mistry Bansiwal ने हाल ही में शो के निर्माता पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है, जिसके बाद अब Actress ने सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर करते हुए कहा, सच जल्द ही सामने आएगा, मेरी चुप्पी को मेरी कमजोरी मत समझना। तो आइए आपको बताते हैं कि क्या है आखिर पूरा मामला। जेनिफर ने कुछ समय पहले ही अपने Instagram अकाउंट पर यौन उत्पीड़न मामले को लेकर एक वीडियो पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने उनके द्वारा लगाए गए आरोपों को झूठा बताने वालों को कविता के अंदाज में करारा जवाब दिया है। Actress ने कहा, मेरी चुप्पी को मेरी कमजोरी मत समझना, मैं चुप थी क्योंकि सलीका है मुझ में, खुदा गवाह है कि क्या सच है, याद रख उसके घर में कोई फर्क नहीं है तुझ में और मुझ में। Actress ने इस जवाब के साथ कैप्शन में लिखा, सच जल्द ही सबके सामने होगा, न्याय मिलेगा। उनके इस पोस्ट को देखने के बाद सोशल मीडिया पर यूजर्स Actress का समर्थन कर रहे हैं। बता दें कि tarakmehtakaultachashma में कई सालों तक रोशन सोढ़ी का किरदार निभाकर अपने दर्शकों का मनोरंजन कर रही Jennifer Mistry Bansiwal ने हाल ही में शो के मेकर्स पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। साथ ही उन्होंने इस शो को छोड़ने के साथ यह भी कहा था कि वह इस चीज़ को इतने सालों तक इसलिए नज़रअंदाज करती रही थी क्योंकि वह अपने काम से हाथ नहीं धोना चाहती थी। वेल, Actress के इस वीडियो पर क्या है आपकी राय, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। टीवी सीरियल से जुड़े ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें First India Telly. चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।